नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
14 जुलाई से अंतरिक्ष में घटने वाली है अनोखी खगोलीय घटना। अंतरिक्ष की दुनिया में दिलचस्पी रखने वालों के लिए बहुत बड़ी खबर हो सकती है। बताया जा रहा है कि 14 जुलाई से भारत के आसमान में सी 2020 एफ थ्री नाम का एक अनोखे धूमकेतु या पुछल तारे को 20 दिनों तक देखा जा सकता है। बताया जा रहा है कि 14 जुलाई से प्रत्येक दिन धूमकेतु को 20 मिनट तक लोग देख सकते हैं। उड़ीसा तारामंडल के उप निदेशक डॉक्टर शुभेंदु पटनायक ने बताया कि नासा के near earth wide field survey के द्वारा मार्च में इन धूमकेतु को खोजा गया था। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार 15 जुलाई तक अच्छी बारिश की उम्मीद है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में ऑरेंज अलर्ट जारी करते हुए कुछ स्थानों पर भारी बारिश और वज्रपात की भी आशंका जताई है। आपको बता दें कि मौसम विभाग के एक रिपोर्ट के अनुसार राज्य के छह जिलों में औसत बारिश हुई है, जबकि शेष 18 जिलों में सामान्य से अधिक बारिश हुई है। उधर दुमका जिला में वज्रपात से तीन लोगों की जान भी चली गई है। इंटरमीडिएट में पाँच लाख सीट, मैट्रिक पास विद्यार्थी दो लाख अठासी हजार सिर्फ। राज्य में इस वर्ष इंटरमीडिएट की लगभग दो लाख सीटें रिक्त रह जाएंगी। इसका मुख्य कारण विद्यार्थियों की संख्या में कमी का होना है। झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने एक रिपोर्ट में बताया है कि कुल पाँच लाख दो हज़ार सीटें हैं, जो वर्ष 2020 में मैट्रिक परीक्षा पास करने वाले परीक्षार्थियों की संख्या दो लाख अठासी हज़ार नौ सौ अट्ठाईस है। ऐसे में अगर मैट्रिक पास शत प्रतिशत विद्यार्थी नामांकन लेते हैं तो भी दो लाख तेरह हज़ार सीटें रिक्त रह जाएंगी। उधर हजारीबाग जिला के मनीष कुमार ने दसवीं बोर्ड में अंठानवे प्रतिशत लाकर पहला स्थान प्राप्त किया है। बता दें कि Manish Kumar race high school Netarhat का विद्यार्थी है। झारखंड में आज नब्बे नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो चतरा से 18, Ranchi 15, कोडरमा 14, हजारीबाग 9, लातेहार 6, धनबाद 5, palamu 5, पूर्वी सिंहभूम 5, रामगढ़ 3, देवघर 3, गढ़वा 2, पश्चिमी सिंहभूम 2, गिरिडीह 1, सरायकेला 1, साहिबगंज से 1 हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या सैंतीस सौ सत्तर है, जबकि तेईस सौ आठ लोग स्वस्थ हुए और बत्तीस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या आठ लाख उनासी हज़ार चार सौ छियासठ है, जबकि पाँच लाख चौवन हज़ार चार सौ उनतीस लोग स्वस्थ हुए और तेईस हज़ार एक सौ सतासी की मृत्यु हो गई। झारखंड में बत्तीस मौत। झारखंड में संक्रमण लगातार बढ़ता जा रहा है, साथ ही अब यह खतरनाक भी होता जा रहा है। शनिवार और रविवार को मिलाकर लगातार कुल आठ लोगों की इस बीमारी से मौत हो गई है। इनमें से गोड्डा से एक, Ranchi से तीन, एक हजारीबाग, एक धनबाद, एक बिहार के गया का है, एक अन्य मरीज कोडरमा का भी है। रविवार को पाँच मरीज जबकि शनिवार को तीन मरीज की मृत्यु हुई है। शनिवार को एक ही परिवार के दो सदस्य हैं जो कि सगे भाई हैं, धनबाद से हैं, उनकी मृत्यु हो गई। ऐसे में झारखंड में संक्रमण से मरने वालों की संख्या कुल मिलाकर बत्तीस तक पहुंच चुका है।
सरकारी स्कूल के ग्यारहवीं कक्षा में ऑनलाइन नामांकन, व्हाट्सएप से पढ़ाई का इंतजाम। संक्रमण के दौर में बचाव के लिए सुरक्षित तरीका अपनाते हुए सरकारी स्कूलों में भी अब निजी स्कूलों की तर्ज पर ऑनलाइन नामांकन करने का निर्णय लिया गया है। Ranchi के शहीद चौक स्थित अमर शहीद ठाकुर विश्वनाथ महादेव स्कूल राज्य का पहला सरकारी स्कूल होगा, जहां ऑनलाइन नामांकन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। विद्यालय में सत्र 2020-22 के लिए यहां ग्यारहवीं कक्षा में ऑनलाइन नामांकन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई। बालू की अवैध ढुलाई रोकने के लिए तैनात किए गए शिक्षक। शिक्षक अब चेकपोस्ट पर बालू की अवैध ढुलाई रोकने के लिए तैनात किए गए हैं। खूंटी के एसडीओ ने शिक्षकों को चेकपोस्ट पर तैनात करने का पत्र जारी किया है। इसमें कहा गया है कि संक्रमण के खतरे को देखते हुए जिले के विभिन्न कार्यालयों में कार्यरत पदाधिकारियों, कर्मचारियों के अंतर जिला आवागमन प्रतिबंध लगाने तथा बालू का अवैध परिवहन रोकने के लिए छह स्थानों पर चेकपोस्ट बनाया गया है। उधर झारखंड प्लस टू शिक्षक संघ के संरक्षक सुनील कुमार व अध्यक्ष योगेंद्र ठाकुर ने चेकपोस्ट पर शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति का विरोध किया है। कहा है कि अब शिक्षकों को बालू की अवैध ढुलाई रोकने के कार्य में लगाया जा रहा है, यह ठीक नहीं है। बेरमो विधानसभा उपचुनाव को लेकर सुगबुगाहट शुरू। झारखंड कांग्रेस अध्यक्ष सह खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव धनबाद के बाद बोकारो पहुंचे। वहां बेरमो विधानसभा उपचुनाव को लेकर कांग्रेस नेताओं के साथ मंथन किए। आपको बता दें कि दिवंगत विधायक राजेंद्र प्रसाद सिंह के निधन के बाद से बेरमो विधानसभा सीट खाली है। झारखंड आने जाने वाली सभी ट्रेनें रद्द। झारखंड में संक्रमण को देखते हुए अब बिहार से झारखंड जाने वाली ट्रेनों को रद्द कर दिया गया है। झारखंड सरकार ने रेलवे बोर्ड से इसका आग्रह किया था, जिसे मानते हुए बिहार से झारखंड जाने वाली दोनों ट्रेनों की सेवाओं को फिलहाल रोक दिया गया है। पटना Ranchi, पटना जन शताब्दी एक्सप्रेस अब नहीं जाएंगी। बता दें कि अभी दो ट्रेनें बिहार से झारखंड जाती थी, जिनमें पटना Ranchi, पटना जन शताब्दी एक्सप्रेस जो पटना से Ranchi के बीच चलती थी। अमिताभ बच्चन के पॉजिटिव होने से मुख्यमंत्री चिंतित। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren ने बॉलीवुड के शहंशाह अमिताभ बच्चन और उनके पुत्र अभिषेक बच्चन के पॉजिटिव पाए जाने पर चिंता व्यक्त की है। मुख्यमंत्री ने दोनों अभिनेताओं के शीघ्र स्वस्थ होने की कामना की है। मुख्यमंत्री ने रविवार को ट्वीट पर एक संदेश लिखा, जिसमें कहा है कि वह भगवान से प्रार्थना करते हैं कि अमिताभ और अभिषेक शीघ्र स्वस्थ हो। झारखंड में संक्रमण दर देश से अधिक। झारखंड में संक्रमित मरीजों की दर देश से एक प्रतिशत अधिक हो गई है। भारत में यह दर तीन दशमलव चार तीन प्रतिशत है, जबकि झारखंड में चार दशमलव एक छः प्रतिशत हो गई है। संक्रमित मरीजों के दोगुने होने की दर जहां भारत में बीस दशमलव पाँच चार दिन है, वहीं झारखंड में यह सत्रह दशमलव जीरो एक दिन हो गया है। रिकवरी रेट की बात करें तो रिकवरी रेट भी देश में बासठ दशमलव सतहत्तर प्रतिशत है, जबकि झारखंड में इकसठ दशमलव पाँच आठ प्रतिशत है।
Palamu में चार पीडीएस डीलर संक्रमित। palamu जिला मुख्यालय मेदिनीनगर के चार वार्ड डीलर संक्रमित पाए गए हैं। स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी रिपोर्ट में शनिवार की रात यह लोग पॉजिटिव पाए गए। संक्रमितों की उम्र 30 से 45 के बीच है। आपको बता दें कि ये मरीज बगैर लक्षण के हैं। पॉजिटिव रिजल्ट आने के बाद सभी को तत्काल हॉस्पिटल में शिफ्ट कर दिया गया है। पैंतालीस हजार संदिग्ध की होगी जांच। राज्य सरकार की ओर से कराए गए सर्वे में पैंतालीस हजार संदिग्ध मिले हैं। इनमें सर्दी जुकाम पाया गया है। मुख्य सचिव सुखदेव सिंह की ओर से इन सभी की जांच कराने का निर्देश दिया गया है। आपको बता दें कि सभी जिला उपायुक्तों के पास सूची उपलब्ध है। देवघर आने वाले को करानी होगी जांच। किसी भी अन्य राज्य से झारखंड आने वाले लोगों को देवघर में प्रवेश करने पर अनिवार्य रूप से जांच करानी होगी। रिपोर्ट आने तक सरकारी क्वारंटीन में रहना होगा। ऐसा नहीं करने पर दोषी व्यक्ति के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की जाएगी। देवघर पुलिस ने यह जानकारी दी है। बीआरपी सीआरपी को मिला मोबाइल भत्ता। राज्य के प्रखंड साधन सेवी और संकुल साधन सेवी को पिछले एक साल के मोबाइल भत्ता की राशि दी गई। बीआरपी और सीआरपी ने इसको लेकर कई महीना से मांग कर रहे थे और पिछले महीना आंदोलन भी किया था। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद में राज्य के उनतीस सौ बीआरपी सीआरपी को तीन सौ रुपये की दर से बारह महीना का छत्तीस छत्तीस सौ रुपये उनके खातों में भुगतान किया गया। खूंटी में पौधारोपण अभियान। अखिल भारतीय बृहद पौधारोपण अभियान के तहत सशस्त्र सीमा बल की डी कंपनी की ओर से रविवार को विभिन्न स्थानों पर 2000 से अधिक फलदार और छायादार पौधे लगाए गए। मौके पर पौधारोपण के महत्व पर प्रकाश डालते हुए कंपनी के सहायक कमांडेंट वासुदेव दास ने कहा कि बढ़ते प्रदूषण के इस दौरा में मानव जीवन को बचाने का सिर्फ एक ही उपाय है, अधिक से अधिक पौधे लगाना और उनका संरक्षण करना। बोकारो उपायुक्त ने कहा, नियमों का पालन करें। बोकारो जिला में संक्रमण अपना पैर पसार चुका है। इसकी रोकथाम में लगे प्रशासनिक अधिकारी बार बार लोगों से सोशल डिस्टेंसिंग समेत अन्य नियमों का पालन करने की अपील कर रहे हैं। उपायुक्त मुकेश कुमार ने कहा है कि अगर संक्रमण को हराना है तो नियमों का पालन जरूर करें। दुमका नगर थाना का मुख्य भवन बंद। बढ़ते संक्रमण को देखते हुए दुमका नगर थाने का मुख्य भवन बंद कर दिया गया है। थाने का दैनिक कार्य अब परिसर में बने शेड में किया जा रहा है। थाना प्रभारी संजय मालवीय लोगों की समस्या सुन रहे हैं।
सरायकेला खरसावां में दो नक्सली गिरफ्तार। सरायकेला खरसावां के नक्सल प्रभावित क्षेत्र राय जम्मा गांव में 23 मई की रात को प्रतिबंधित भाकपा माओवादी संगठन के सदस्यों ने दो लोगों की घर में घुसकर हत्या कर दी थी। गुप्त सूचना के आधार पर रायजम्मा गांव के सोमा सरदार और तमाड़ के अरहंगा गांव में उमेश मुंडा को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके रविवार को यह जानकारी दी। भूमि विवाद में घटना हुई तो अंचल अधिकारी को अभियुक्त बनाए तिर्की। विधायक बंधु तिर्की ने राज्य में भूमि विवाद में आपराधिक घटना होने पर अंचल अधिकारी को भी अभियुक्त बनाने की मांग की है। इसको लेकर उन्होंने डीजीपी को पत्र लिखा है। उन्होंने राज्य में आए दिन भूमि संबंधी विवाद के कारण आपराधिक घटनाओं पर चिंता जताई। बंधु तिर्की ने कहा कि इन विवादों को जन्म देने में अंचल अधिकारी व उनके अधीनस्थ कर्मचारी की भूमिका को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता है। आठ जिलों में सूखा की स्थिति। एक ओर जहां राज्य में पिछले एक सप्ताह से लगातार बारिश हो रही है, वहीं आठ जिलों में सूखा का संकट खड़ा हो गया है। मौसम विभाग द्वारा जारी एक से बारह जुलाई तक बारिश के आंकड़ों ने किसानों की चिंता बढ़ा दी है। विभाग द्वारा जारी रिपोर्ट में बताया गया है कि सबसे कम गुमला में बारिश हुई। देवघर, गुमला, खूंटी, पाकुड़, साहेबगंज, सरायकेला, खरसावां, सिमडेगा और पश्चिमी सिंहभूम में पंद्रह से लेकर पचास प्रतिशत तक बारिश हुई है। तीस सितंबर तक मुफ्त गैस सिलेंडर। उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों को सरकार ने बड़ी राहत दी है। इस योजना के तहत तीसरा मुफ्त सिलेंडर की अवधि तीस सितंबर तक बढ़ा दिया गया है। तेल कंपनियों ने सभी गैस एजेंसियों को इस संबंध में नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। प्रदेश में बत्तीस लाख के करीब इस योजना के लाभार्थी हैं। चुनावी वादों से मुकरने लगी हेमंत सरकार, अमित कुमार। भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता अमित कुमार ने झारखंड सरकार के उद्योग विभाग एवं परिवहन विभाग में अनुबंध पर कार्यरत कंप्यूटर ऑपरेटरों को हटाने की प्रक्रिया शुरू करने पर कड़ी आपत्ति जाहिर की है। उन्होंने कहा है कि चुनाव में राज्य के मुख्यमंत्री hemant Soren ने अपने घोषणा पत्र में राज्य की सवा तीन करोड़ जनता से यह वादा किया था कि यदि हमारे सरकारी बनी तो हम अनुबंध कर्मियों को परमानेंट कर देंगे। साहेबगंज में बिना पास एंट्री नहीं, एसडीओ। राजमहल अनुमंडल पदाधिकारी राजमहल कर्ण सत्यार्थी ने पश्चिम बंगाल को झारखंड से जोड़ने वाली बरहवा प्रखंड के बरारी चेकनाका का निरीक्षण किया। यह बरारी चेकपोस्ट झारखंड की सीमा को बंगाल से जोड़ता है तथा यहां से संक्रमित मरीजों के जिला में आने की संभावना रहती है। एसडीओ ने हर आने जाने वाले व्यक्तियों तथा वाहनों की कड़ी निगरानी रखने का आदेश दिया है।
दुमका में बिना मास्क पकड़े गए तो श्रमदान करना पड़ेगा। दुमका में संक्रमित मरीजों की बढ़ती संख्या को देखते हुए प्रशासन ने सख्ती बढ़ा दी है। उपायुक्त राजेश्वरी बी ने अधिकारियों को मास्क न पहनने वाले लोगों से जुर्माना वसूलने और जुर्माना नहीं देने पर श्रमदान करने का आदेश दिया है। जिला में सामाजिक दूरी के नियमों का कड़ाई से अनुपालन कराने और लॉकडाउन के उल्लंघन करने पर दंडात्मक कार्रवाई का उपायुक्त ने निर्देश दिया है। धन्यवाद। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। साथ ही साथ आप कमेंट में हमें अपना सुझाव अवश्य दें। Thank you.